अधिकतर लोग अपने दिन की शुरुआत चाय से करते हैं। सर्दियों के मौसम में कपकपाने वाली ठंड में हर कोई चाय पीना चाहता है। इस मौसम में सर्दी जुकाम और गले में खराश जैसी समस्याएं भी बढ़ जाती है। ऐसे में आज हम आपको चाय की कुछ ऐसी खास वैरायटीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें पीने से आपको ताजगी के साथ अच्छी अच्छी सेहत भी मिलेगी। तो चलिए जानते हैं कौन कौन से चाय हैं। पहला है मसाला चाय। अगर आप सर्दियों में सेहतमंद रहना चाहते हैं तो अपनी सुबह की शुरुआत मसाला चाय से कर सकते हैं। इस चाय में काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी, अदरक और सौंफ जैसे मसालों का इस्तेमाल होता है। यह गर्म मसाले सर्दियों में संक्रमण से बचाव करके शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। दूसरा है ग्रीन टी। स्वास्थ्य के लिहाज से ग्रीन टी भी बहुत फ़ायदेमंद है। इसे बनाने के लिए आप ग्रीन टी की पत्तियां, शहद और नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रीन टी पीने से मेटाबॉलिज्म मजबूत होता है और वेट लॉस में भी मदद मिलती है। आप सर्दियों में ग्रीन टी बनाते समय उसमें अदरक का टुकड़ा, इलायची, पुदीना, तुलसी की पत्तियां और नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा है कहवा। सर्दियों में आप कश्मीर की मशहूर चाय कहवा का सेवन भी कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए आप पानी में ग्रीन टी, इलायची, लौंग, दालचीनी, दूध, चीनी और गुलाब की पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कई विटामिन मौजूद होते हैं जो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माने जाते हैं। अगला है लेमन टी। सर्दियों में लेमन टी का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। इसे पीने से गले की खराश और पेट की समस्याओं को दूर करने में मदद मिलती है। इसके साथ ही लेमन टी मुंह की बदबू को कम करने में भी मदद करती है। अगर आप चाय पीने के शौकीन हैं तो इस ठंडे में आप इन चारों चायों को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।